बाइक सवार युवक स्टेट हाईवे से सिटी की तरफ आ रहा था इस दोरान डंपर ने बाइक को टक्कर मार कर युवक को कुचल दिया हाथसे में युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई घटना बाड मेर गटना बाड मेर सिटधरी रोड पर बन रहे बाइपास के पास बुद्धवार रात की है सूचना पर रीको पुलिस मौके पर पहुची डंपर को जब तकर ड्राइवर को हिरासत में ले लिया युवक के शौ को डिस्टिक होस्पिटल की मौर्चूरी में रखवाया गया है फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जाच कर रही है पुलिस के अनुसार बाइक सवार युवक स्टेट हाइवे से सिंधरी से बाड मेर की तरफ आ रहा था इस पर बन रहे बाइपास के पास साइड से डंपर ने युवक को टकर मार कर कुचल दिया बाइक डंपर के आगे से चिपक गई आसपास के लोग मौके पर पहुँचे पुलिस को सूचना दी गई आसपास के लोगों ने बाइक व युवक के शौ डंपर के नीचे से निकालने में बड़ी मशक्कत करनी पड़ी पुलिस ने मौके पर पहुँच कर डंपर को वहां से हटाने के बाद बाइक को नीचे हटवाया वहीं युवक के शौ को बाडमेर मेडिकल कॉलेज के हॉस्पिटल की मौर्चूरी में रखवाया गया है युवक के शिनाखत राम सिंग पुत्र टील सेंग नेवासी महाबार पीथल के रूप में हुई रिको थानादिकारी देवाराम के मताबिक हाथसे में युवक राम सिंग 23 वर्शिय की मौके पर मौत हो गई मृतक के परिजन भी हॉस्पिटल पहुँचे शौ फिलहाल मौर्चूरी में है परिजनों के रिपोर्ट के आधार पर आगे की कारेवाही की जाएगी डंपर को जब्त कर लिया है वहीं ड्राइवर को पकड़ लिया गया है साइड से ट्रक सामने साय तो बिना देके या परिफिक होगा निव मादे ओटल के पास में इनके पास यह रिंग रोड का काम चल रहा है इनके पास कोई परमिशन बखेरा नहीं बिकर परमिशन काम कर रहे है बाडमेर जिला समवाद दाता लक्षमर चौधरी की रेपोर्ट जिला समय है